नमस्कार, मैं हूं NishaMadhulika। आज हम बनाएंगे रोडगे। ये विदर्भ की स्पेशल डिश है, बहुत ही टेस्टी है। तो शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम डो बनाएंगे। डेढ़ Cup गेहूं का आटा ले लिया है और चौथाई Cup सूजी। इससे ये अच्छे कुरकुरे बनेंगे। आधा छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक, एक छोटी चम्मच अजवाइन। इसे हमेशा क्रश करके डालिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और ये डाइजेशन में भी हेल्प करेगी। डेढ़ छोटे चम्मच घी, ऑयल भी ले सकते हैं आप। इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और जैसा पराठे के लिए डो बनाते हैं उससे हल्का सा सख्त डो बनाएंगे। सर्दी का मौसम है, हल्का गर्म पानी ले लीजिए और अगर गर्मी का मौसम है तो नॉर्मल पानी से ही डो बनाइए। ये डो बनके तैयार हो गया। हल्का सा सख्त डो बनाया है और इतना डो बनाने में हमने एक Cup पानी लिया था, लगभग पौना Cup पानी लग गया है। इसे ढककर आधा घंटे रेस्ट कराने के लिए छोड़ देते हैं। ये सेट हो जाएगा। इसके बाद आगे का प्रोसेस। राजस्थान की बाटी, मालवा के बाफले, बिहार की लिट्टी और विदर्भ के रोडगे, ये चारों दिखने में एक जैसे होते हैं, लेकिन ये अलग-अलग तरीके से बनते हैं और इनके स्वाद भी अलग-अलग होते हैं। रोडगे की क्या खासियत है, ऊपर से अच्छी क्रिस्पी और अंदर ढेर सारी परत। इसका स्वाद आप एक बार खाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। आधा घंटे के बाद ये आटा सेट होकर तैयार है। हाथ पर थोड़ा सा घी लेते हैं और इसे अच्छे तरीके से मसलते हैं। ये डो तैयार हो गया। अब हम इस डो से चार बराबर बराबर के टुकड़े बना लेते हैं। एक टुकड़ा उठाएंगे और इसके भी दो बराबर के टुकड़े बना लेंगे और इस आधे भाग को भी दो भागों में, एक छोटा पोर्शन और एक थोड़ा सा बड़ा पोर्शन। पहले बड़ा वाला टुकड़ा उठाकर इसे गोल कर लेंगे। गोल किया, इसे थोड़ा चपटा कर लिया, लोई बना ली और इसे हम लगभग तीन चार इंच की चौड़ाई में बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, मोटा ही रखना है। ये देखिए, ये मैंने बेल लिया। अब ये दूसरा भाग जो इससे छोटा था वो ले लिया, इसको भी इसी तरीके से गोल किया, दबाया, लोई बनाई और इसे भी बेलेंगे, उससे छोटा रखेंगे इसे। ये हो गया। और अब ये तीसरा भाग जो सबसे छोटा है, इसे भी गोल किया, दबाया, लोई बनाई और छोटा सा बेल लेंगे, उन दोनों से छोटा। तो ये देखिए हमने तीन बेले हैं, एक ये थोड़ा बड़ा है, एक इससे छोटा, एक सबसे छोटा। अब ये बड़ा वाला भाग हमने नीचे रखा और इस पे घी लगाया।
थोड़ा सा सूखा आटा लेकर इसके ऊपर डालेंगे और इसे इस तरीके से चारों ओर फैला देंगे। थोड़ा सा ही डालना है, इससे लेयर अच्छी बन जाती है। अब जो इससे छोटा वाला पार्ट था वो इसके ऊपर रख देंगे और इसके ऊपर घी लगा देंगे। इस पर भी थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे और चारों ओर फैला देंगे। और ये सबसे छोटा वाला पार्ट इसके ऊपर भी घी लगाएंगे और ये थोड़ा सा आटा। अब इसे फोल्ड करना है तो नीचे वाला पार्ट सबसे ऊपर रहना चाहिए, ये देखिए इस तरीके से। और जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है वो पूरी तरीके से बंद हो जाना चाहिए। ये हो गया ना पूरा बंद। थोड़ा सा दबा देते हैं, गोल शेप दे देते हैं। आ, ये इस तरह का हमने तैयार कर लिया। तो सारे पीसेस से इसी तरह के रोडगे बनाकर तैयार कर लिए और ये सारे बन गए। इन्हें कुक करने के लिए हमने ये भारी तले की कढ़ाई ले ली है और इसमें दो कप नमक डाला हुआ है। ये ऑर्डिनरी नमक है, बार बार बेकिंग करने की वजह से ये ब्राउन हो गया है। और इसके ऊपर रख दिया है हमने चालीस स्टैंड। इसको मैंने छः सात मिनट पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। इन्हें कुक करने के लिए हम इन्हें प्लेट में लगा देंगे। तो एक ये उठाया और इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा लिया। जो प्लेट की ओर साइड जा रही है इसमें घी लगाने से ये इसके ऊपर चिपकेगा नहीं। तो सारे ये पीसेस को हम इस थाली में रख लेते हैं। ट्रेडिशनली इन्हें उपले और कोयले में कुक किया जाता है, लेकिन अभी हमारे पास ना उपले होते हैं यहाँ ना कोयले होते हैं, तो हम इन्हें कढ़ाई में गैस पर ही कुक करेंगे। कढ़ाई पूरी तरीके से गर्म हो चुकी है, तो हम इस थाली को कढ़ाई में डाल देते हैं। सावधानी से कढ़ाई के किनारे से हाथ टच नहीं होना चाहिए। और अब इसे ढक देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर 15 मिनट तक कुक होने देंगे। इसके बाद चेक करेंगे और जब तक ये कुक होते हैं तब तक हम दाल बना लेते हैं। इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। अरहर की दाल आधा कप में दो टेबल स्पून कम ली, दो टेबल स्पून उसमें मूंग की दाल डाल दी। इसे हमने धोकर 15 मिनट के लिए भिगो दिया था। गरम घी में ये साबुत मसाले डाल रहे हैं। इसमें दो लौंग है और सात आठ काली मिर्च है, आधा छोटी चम्मच जीरा। और मसाले भूनते समय तो फ्लेम धीमी ही रखनी है। चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा पिंच हींग, हल्का सा भूनेंगे। ये एक टमाटर, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो छोटे छोटे हरे मिर्च, उनका पेस्ट बनाकर ले लिया।
अब मसाले को तब तक भूनें जब तक कि ये थिक नहीं हो जाता और इससे घी अलग नहीं होने लगता। मसाला हल्का सा भून लिया। अब इसमें डालेंगे चौथाई छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। मिर्च आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए मसाला एकदम थिक हो गया है और घी भी निकल आया है इससे। तो इस दाल को हम कुकर में डाल देते हैं और मिक्स कर देते हैं। इसमें पानी डाल देते हैं एक कप और ये आधा कप। मिक्स कर देंगे। कुकर में एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालते क्योंकि जब सीटी आएगी तो पानी उसके साथ निकल जाएगा। बाद में पानी की ज़रूरत होगी तो बाद में डाल देंगे। ये आधा छोटी चम्मच नमक या आप स्वादानुसार ले लीजिए। कुकर बंद कर देते हैं और दाल को एक सीटी आने तक कुक होने देते हैं। अब फ्लेम तेज़ कर लेंगे। दाल में सीटी आ गई है, फ्लेम को एकदम धीमा कर देंगे और धीमी फ्लेम पर हम इसे तीन मिनट और कुक होने देंगे। इसे धीमी गैस पर तीन मिनट कुक कर लिया, फ्लेम को बंद कर देते हैं और अब कुकर का प्रेशर ख़त्म होने देते हैं। रोडगे को सिकते हुए भी 20 मिनट हो गए हैं। हाँ देखिए ये नीचे से थोड़े ब्राउन हो गए हैं, इनको पलट देते हैं और ऊपर की साइड इनमें चटकन आ गई है, फूले हैं ये। अब इन्हें दूसरी ओर से भी अच्छा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। इन्हें अलट पलट कर दोनों ओर से अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक कुक करना है। कुकर खोल लेते हैं और देखिए दाल बनके तैयार हो गई है। हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और मिक्स कर देते हैं। दाल तैयार है। तो ये लिया तड़का पैन और इसमें डाल देंगे दो छोटे चम्मच घी। गरम घी में डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा और जीरा भुनने के बाद तुरंत गैस बंद कर देंगे। और ये एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च तड़के को दाल के ऊपर डाल देंगे, मिक्स कर देते हैं। इन्हें सिकते हुए 20 मिनट और हो गए, चेक कर लेते हैं इन्हें। और ये देखिए कितने अच्छे ब्राउन हो गए हैं, दोनों ओर से अच्छे सिक कर तैयार हैं। ये पूरे तरीके से कुक हो चुके हैं और इन्हें कुक होने में 40 मिनट लग गए हैं। और अब इनके ऊपर घी डाल देंगे। घी आप जितना भी पसंद करते हो उतना डाल सकते हैं। और ज़्यादा घी डालना चाहते हैं ना तो इसे इस तरीके से फोड़ लें और अब इसमें आप जितना घी चाहे उतना डाल लें। इसी तरीके से पीछे की ओर भी थोड़ा सा घी लगा लेते हैं। तो ये तो एकदम तैयार हो गए, रोडगे बनकर तैयार हैं। इन्हें दाल के साथ, चटनी के साथ या अपनी किसी भी मनपसंद सब्जी के साथ परोसिए, सभी को बहुत पसंद आएंगे। बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जब आप डो बनाएं उसे हल्का सा सख्त लगाना है और जब आप इन्हें कुक करें तो फ्लेम को मीडियम हाई रखिए, पंद्रह मिनट में चेक कर लीजिए। दस दस मिनट के बाद इन्हें चेक करते हुए अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन दोनों ओर हो जाए तब तक सेक लीजिए। बहुत ही अच्छे रोडगे बनकर तैयार होंगे। आप इन्हें ओवन में भी बना सकते हैं। ओवन को 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर सेट कीजिए और इन्हें सेकने के लिए लगा दीजिए। 20 टू 25 मिनट में ये अच्छे से सीख कर तैयार हो जाती है। तो आप इन्हें बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।